हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे चटपटी नमकीन सेवैया। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर रख दिया है कढ़ाई, उसमें डालेंगे आधा छोटा कटोरी सेवैया। सेवैया को हमें अच्छे से भून लेना है, मरून कलर होने तक हमें यहाँ पर सेवैया को भून लेना है। इस तरह से कलर जब चेंज हो जाएगा, इसे अब हम साइड में निकाल कर रख देंगे। उसी कढ़ाई में मैंने डाला है दो चम्मच तेल, आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा हल्का सा कलर जब जीरे का चेंज हो जाएगा, उसमें डालेंगे हम चौकोन टुकड़ों में कटा हुआ प्याज। यहाँ पर सबसे छोटा प्याज लिया है मैंने, चौकोन टुकड़ों में कटा हुआ। अब इसी के साथ हम डालेंगे हरी मिर्च बारीक टुकड़ों में कटी हुई, दो हरी मिर्च लिए हैं मैंने। अब हम डालेंगे गाजर, टमाटर और हरे मटर। हरे मटर मेरे पास थे तो मैंने डाल दिया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं गाजर और हरे मटर को। तो यहाँ पर मैंने डाला है भुना हुआ शेंगदाना, दो चम्मच भुना हुआ शेंगदाना डाल दिया है। अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। इसमें अब हम डालेंगे पानी। यहाँ पर मैंने आधा ग्लास पानी डाला है। अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी डालने के बाद पानी में अच्छे से उबाल आने देना है। जब पानी अच्छे से उबल गया है, इसमें अब हम डालेंगे सेवैया। जो भूनकर हमने साइड में रखे थे सेवैया, वो डाल देंगे। नमक डालेंगे, थोड़ा सा ही नमक डालना है और गरम मसाला डालना है। अब हम डाल देंगे सेवैया। सेवैया डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। पाँच से सात मिनट तक हमें पकाने के लिए रख देना है। कढ़ाई का ढक्कन बंद कर देंगे। पाँच से सात मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स, तो अब हम चेक कर लेंगे, एक बार देख लेंगे चटपटी नमकीन सेवैया बनी है या नहीं। अच्छे से मिक्स करेंगे, बीच बीच में हमें अच्छे से मिक्स करते रहना है सेवैयों को। तो यहाँ पे एक दो मिनट तक फिर से मैंने पका लिया है। सेवैया थोड़े से चिपचिपे लगे थे मुझे, यहाँ पर खुला नहीं बनाता सेवैया। तो यहाँ पर हम हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। तो तैयार है यहाँ पर चटपटी नमकीन सेवैया। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे, बाय बाय।